नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं एश्टो तक और मैं हूँ आपके साथ शेलेंद्रपांडले बहुत बार ऐसा होता है कि हम किसी की सहायता करने के लिए समय पर पैसा देते हैं या किसी को करज देते हैं लेकिन वो पैसा फस जाता है अपना ही पैसा अपने को वापस नहीं मिल पाता और ऐसा करके जाने कितने बार पैसा फसता है उधार दिया और दुबारा दर्शन ही नहीं हुए तो अगर आपका पैसा फंस गया है तो कैसे पैसे को वापस निकालें कैसे वापस पैसा पाएं आज इसका उपाय आपको बताएंगे देखिए ज़ादा तर पैसा फंसने के पीछे जो गरह होता है उसे चंद्रमा कहते हैं अगर कुंडली में चंद्रमा खराब हो जाता है तो आप भल मनसाहत में पैसा देते तो हैं लेकिन वापस मिलने की संभावना कठिन हो जाती है दूसरी बात अगर कुंडली में चंद्रमा दूशित होता है तो व्यक्ति थोड़ा emotional होकर भी पैसे देता है लोगों को साहता के mood से देता है लेकिन वो पैसा उसे वापस नहीं मिल पाता क्या उपाय करना चाहिए देखिए अगर आपका पैसा साधारन पैसा फसा है यह 10-20-100 की बात है तो ऐसी दशा में आप नियमित रूप से सूरी भगवान को जल चड़ाईए और जल में लाल मिर्च के बीज डाल दीजिए दो चार दस बीज लाल मिर्च के साधे जल में डालिए और वो जल भगवान सूरी को अरपित करिए और अरपित करने के बाद ये प्रार्थना कीजिए कि आपका फंसा हुआ पैसा आपको वापस मिले, आपका फंसा हुआ पैसा आपको वापस मिलना शुरू हो जाएगा अगर पैसा बड़े एमाउंट का है 2-4 लाग, 10 लाग, 20 लाग की बात है पैसा फंस गया है, नहीं मिल पा रहा है तो क्या करेंगे इसके लिए मंगलवार के दिन शाम के समय हनुमान जी को लाल फूल की एक माला चढ़ाईए और इसके बाद हनुमान जी के सामने बैठ करके सुन्दर कांड का पाठ कीजिए और ये लगातार 11 मंगलवार कीजिए, आपका फंसा हुआ पैसा मिलने की संभावना आपको बन जाएगी तीसरी स्थिती ये होती है कि पैसा फंसा था, कुछ मिल गया और कुछ बिलकुल नहीं मिल रहा है तो क्या करेंगे कि पैसा पूरा मिल जाए इसके लिए हर शनी वार को हनुमान जी के मंदर जाईए हनुमान जी को प्रसाद अर्पित कीजिए और उसके बाद उस प्रसाद को एक थोड़ा सा प्रसाद स्वैम खालें और बाकी प्रसाद लोगों में बाट दें इसे घर लेकर बिलकुल ना है अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका जो पूरा पूरा फसा हुआ पैसा है वो वापस मिल जाएगा एक स्थिती और होती है कि कोई प्रॉपर्टी खरीदे कोई संपत्ती खरीदे बाद में कैंसिल किये कुछ पैसा वापस मिल गया बिल्डर से पूरा पैसा नहीं मिला तो ऐसी दशा में क्या करें कि पूरा पूरा पैसा वापस मिल जाए जो प्रोपर्टी के लिए लिए थे प्रोपर्टी भी नहीं मिली और पैसा भी नहीं मिला इसके लिए आप क्या करिए कि मंगलवार के दिन हनुमान जी को चमेली का तेल और सिंदूर अरपित कीजिए अगर महिला हैं तो लाल फूल अरपित कीजिए गुरहल का फूल है तो बहुत अच्छा होगा और अरपित करने के बाद नौ बार हनुमान चालिसा का पाठ कीजिए हर मंगलवार को ये उपाय भी करीबन 11 मंगलवार तक कीजिए तो संपत्ति के चक्कर में जो आपका पैसा फंस गया है या संपत्ति के चक्कर में जो आपका पैसा डूब गया है निश्चित रूप से वो धन आपको वापस मिलने की संभावना बन जाएगी तो एश्ट्रो तक में आज के लिए बस इतना ही मुझे दीजिये इजादत नमस्कार